स्वागत है आपका और नई वीडियो में, आज की वीडियो में हम बात करेंगे एक नई ब्लॉग, एक नई वेबसाइट के उपर कैसे हम जो कि वेबसाइट ट्राफिक ड्राइब कर सकते हैं, आप सभी को मालूम है कि जितने लोग भी यहाँ पर पैसे इन्वेस्ट कर रहे है पैसे इन्वेस्ट में क्यों बोलता हूँ, आपको यह भी कंसेट के लिए होना चाहिए, कि हम जो ही कि होस्टिंग लेते हैं, हम डोमें लेते हैं, और उसके बाद जो ही कि होस्टिंग, आप सभी को मालूम है कि ब्लॉगर्स पर बहुत कम लोग टिकते हैं, ब्लॉगर.com ज लेके अपर लोग सीखने के बजाए क्या करते हैं, यहां पर चले आ रहा हैं, वर्ट पेस पर अगर अगर बात करें, तो वर्ट पेस थोड़ा सा उसका सिश्टम अलग है, और यहां पर अलग है, वर्ट पेस में जगर जगर पर आपको पैसे देने पड़ते हैं, जब एक अब अब इस बार आप पैमेंट करते हो, यहां पर यहां पर वर्ट पेस में होस्टिंश लेने के लिए और उसके बाद डो में ले तो तो आप इसके दें निकालते हो, फिर इसके बाद अगर अगर ऐम बात करें, पासे प्लंक ओ करें से इसके निकालते हैं, जब यह सारी प्रॉब्लम आती है जो की content को लेके जब content आप लिख लेता हो चलो आप खुद से content बना लेता हो तो उसके बाद जो की adsense को लेके problem आती है adsense में आपका patch पस जाता है और adsense में जल्दी approval नहीं देखने को मिलता है तो उस case में जब आप adsense approval भी करा लेता हो तो सबसे ज़्यादा लोग जो इतने सारी problems को filter होके इतने सारे investment करने के बाद जो की आते हैं उसके बाद जो की सबसे ज़्यादा लोग फ़स जाते हैं website traffic को लेके website traffic को अगर हम बात करें कोई आपको एक जगा रखा हुआ नहीं मिलेगा कि जो की आपने उठाया आप आए और उसे जो की drive कर लिए इस पे मेहनत करनी पड़ती है इस पे आपको trick को लगाना पड़ता है idea को लगाना पड़ता है continuously इसको पर work करना पड़ता है जिसके बाद आपको traffic मिल दिया तो देखिए मैं कुछ ऐसे simple से तरीके बताऊंगा और मैं आपको इसलिए ये सारी चीज़े बता रहा हूँ ताकि आप अपने जो investment है उसे उस समझे और अपने time को समझे आप थोड़ा time ज़्यादा दे कोई बात नहीं लेकिन आप अपने पैसे invest करके आप जो की भागना जाए क्योंकि क्या हो रहा है कि एक साल के लिए hosting ले रहे हैं लोग और एक साल में सोचते हैं कुछ हुआ तो ठीक है अधरवाइस हम भाग जाएंगे अरे अपने तो भाग गए आप जो एक साल के बाद चले गए अभी भी टू येर्स के लिए domain register करो और फिर इसके अंदर बने रहा हूँ otherwise जो की फ्री में blogger से आप जो की एक domain लेके आप approval तक के process तक को follow कर सकते हो traffic के लाने के process तक को follow कर सकते हो जब आप वहाँ पर export बन जाते हो काफी कुछ knowledge वहाँ पर gain कर ले तो फिर जाके directly आप shift होगे यहाँ पर तो वह सारी experience सारे knowledge वह जो है कि यहाँ पर wordpress पर काम में आएंगे और बहुत ज़्यादा help करेंगे आपको जो कि मुझे मालूम है वहाँ पर time waste हो रहा है वहाँ पर आपको सीखने को यह सिर्फ आप time दे रहे हो लेकिन यह है कि आपको वह सारे knowledge वह सारे प्रैक्टिकली जो चीज़े आप फसे रहोगे error को सामना किये रहोगे वह सारी चीज़े यहाँ पर आपको wordpress पर help करती है तो जो भी चीज़े मैं आपको इसमें बता रहा हूँ यह बहुत important है और खास करके इसलिए बता रहा हूँ कि आपके पैसे आगे चलके waste ना हो otherwise आप किसी professional blogger से आप सीख सकते हो जितना कुछ आप सीखोगे जितना कुछ आप जो कि learn करोगे उतना best आपको response मिलेगा जल्दी quickly अगर response चीए तो आप सीखो उससे के बाद ही आप जो कि hosting domain आप purchase करो जो कि आपके लिए फायदे बंद होगे और एक blogging में जो कि एक अच्छी बुष्ट देने में आपको benefit देंगे तो फिलाल मैं आपको उतादो कि बहुत सारे bloggers यहां पर यह गलतिया करते हैं और traffic को लेके बहुत ज़्यादा लोग फस जाते हैं तो देखे सिंपल सा तरीका मैं आपको दा रहा हूँ कोई भी website हो किसी भी blog पे एक नई blog एक नई website वे traffic drive करने के लिए कौन सा भी ट्रिक आप यूज मत करो पेड ट्रिक आप बिल्कुल मत यह करो पेड ट्रिक का मतलब यह है पैसे देखे जो कि google ads ते या फिर facebook से या फिर जिसको हम बोलते है ads and loading वो चीज़े आपको नई करने है ठीक है इस चीज़ को बिल्कुल ही ignore करो और जो कि जहां पर आपको समझना है कि traffic आएगी कैसे तो traffic जहां पर audience है audience कहां कहां पर आपको यह identify करना है कुछ ऐसे platform identify करने जहां पर regular base पर जो कि audience बनी हुई है और regular base पर आपको जो कि backlist जहां से मिल सकती है यह चीज़े आपको identify करना है बहुत सिंपल है जो कि मैं आपको उदारता हूं देखिए facebook facebook एक बहुत बड़ा platform है जिसको ह facebook में जो की comment section होते हैं हमें groups को नहीं जोइन करना है हमें groups इसलिए जोइन करने होते हैं क्योंकि घ्रूप्स में share नहीं करना है हमें article share करना है कभी share मत कर ये article उसमें शेर करेंगा खोई आपकी article read नहीं करेगा वीडियो लाया हूं और उसको आप देख सकते हूं complete वीडियो मैं आपके साथ में शेयर कर रहा हूं लगातार जो है कि कोई नई वीडियो ला रहा हूं जिससे आपकी help हो सके और एक आपने ब्लॉग एवसाइट भी ट्राफिक लापाओ जितना ज्यादा बैकलेंस आप कंटीनीव बनाओंगे गेस्ट पोस्टिंग करोगे गेस्ट पोस्टिंग मने आपको दाया होता क्या है फोड़ा सा इसमें महनत लगता है एक दिन में नहीं होगा देखिए यह चीज़े दीरे- फ्लस बैकलिनस आप ले लो तो वह फ्री में कभी नहीं देगा कोई किसमें ढूनने में बहुत ज्यादा मेंनत लगती है चाहिए और बहुत महनत लगता है फ्लस्टे नहीं में दो गंटे-चार गंटे लगते है तो एक एक वेफसाइड मिलती है उसका डीअस अगर अगर म पे questions का answer दो, answer देने के बाद जो कि अपनी website का link दो, उसका भी एक तरीका है, देखिए बहुत सार लोग गया करें, website के link की copy करके paste कर दे रहे हैं, अब वो spam में डाल दे रहे हैं, तो इस case में आप बहुत ज़्यादा problem फस जाते हो, बहुत ज़्यादा आपको यहाँ पे travel होती आपकी article, जो एकी ranking आपकी article की, जो SEO अगर proper तरीस हो रही है, on page, off page SEO हो रही है, तो automatic home हो जाएगा, automatic traffic आप cover कर लोगे, तो यह सही method, एकदम genuine method मैं आपको शाथ में शेयर कर रहा हूँ, जिसके मादम से, एक beginner अपनी blog website भी traffic drive कर सकता है, तो जो कुछ भी है, वो मैंने आपको share कर दिया, और आपको regularty बना के रखनी है, हर एक platform पे काम करना है, जितने जादा platform पे, जैसे के अगर हम बात करें, medium.com पे, quera पे, या फिर अगर हम बात कर, facebook पे, इन सब पे, regularty बना के, regularty के साथ में आपको काम करना पड़ेगा, जिसके बाद ही, आपको website traffic मिलेगी, एक beginner के लिए, बहुत ही, अगर हम बात करें, difficult challenge हो जाता है, लेकिन इसको easy बनाना है, तो आप जादो से जदा backlink को create करिए, बड़े बड़े अगर हम बात करें, website को visit करिए, guest posting करिए, और खास करके, facebook, twitter, linkedin, इस type की जितने भी, वहाँ पे, जो questions किये जाते हैं, जो बड़ी ग्र जो कि पाइच डॉलर, चार डॉलर की income आप डेली के कर पाऊगे, so आई वप जो कि वीडियो आपको पसंद आए होगी, आई से वीडियो को अगर अच्छी लगए तो share करिए, और subscribe करिए, हम विलेगे नेक्स टूल में तब तक के लिए, धन्यवाद